Welcome once again to my channel Robust Bazaar. आज हम बात करेंगे suryoday small finance bank limited के बारे में। Suryoday small finance bank में काफ़ी सारे निवेशकों का पैसा बर्बाद हो चुका है, काफ़ी सारे निवेशक पूरी तरीके से बर्बाद हो गए हैं। कई सारे लोगों के मेरे पास कमेंट आए, मैसेजेस आए हैं कि suryoday small finance bank में काफ़ी भारी भरकम पैसा लगाया था और आज तक की डेट में रिकवर नहीं हो पाया, जिसकी वजह से उन्हें एग्जिट होना पड़ा। जो बचा कुचा पैसा है वो भी पूरी तरीके से बर्बाद हो जाता, लेकिन काफ़ी लोगों का नुकसान काफ़ी भारी भरकम है। आज तक की डेट में उन्होंने स्टॉक से एग्जिट नहीं ली है जब से आईपीओ उनको मिला है। आप देख सकते हैं पिछले पाँच दिन की गिरावट देखी जाए तो साढ़े तीन परसेंट की गिरावट है। पिछले एक महीने की बात की जाए तो ऑलमोस्ट बीस परसेंट की गिरावट है। पिछले छः महीने में देखा जाए तो thirty nine point six nine percent की गिरावट है और पिछले एक साल की बात की जाए तो ऑलमोस्ट साठ परसेंट की गिरावट। आप देख सकते हैं पिछले एक साल में साठ परसेंट की गिरावट काफ़ी मायने रखती है स्टॉक में। 95.95 के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। जब ये स्टॉक लिस्ट होने वाला था उस समय आप इसका आईपीओ साइज़ देख सकते हैं, आईपीओ प्राइस देख सकते हैं, 303 से 305 पर शेयर था और 49 का लॉट साइज़ था, जो कि ये स्टॉक आज तक की डेट में 330, 303, 305 तक आज तक नहीं जा पाया। 26 मार्च 2021 को इसकी लिस्टिंग डेट थी। लिस्टिंग काफ़ी ख़राब हुई, काफ़ी नीचे से हुई और उसके बाद काफ़ी लोगों को ऐसा लगने लगा कि स्टॉक काफ़ी डिस्काउंटेड प्राइस में मिल रहा है, हो सकता है एक अच्छा मूव दे सक, दे देगा और बिड प्राइस के ऊपर ये स्टॉक निकलेगा तब हम इसको बेच देंगे। तो कई सारे निवेशकों ने लालच के चक्कर में इस स्टॉक में इन्वेस्ट किया बिना इसके बैकग्राउंड चेक किए। काफ़ी हल्की फुल्की कंपनी नज़र आई है अभी तक और काफ़ी इनके जो बैंक का जो मैनेजमेंट है वो मुझे लगता है काफ़ी स्ट्रॉन्ग नहीं है और बैंक का जो कुछ पॉलिसीज़ हैं वो भी स्ट्रॉन्ग नहीं नज़र आ रही मुझे और बैंक में कुछ मुझे ऐसा कुछ खास नज़र नहीं आता कि जिसकी वजह से इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर मैं सही हूँ तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप भी इस स्टॉक में फंसे हैं या नहीं। हम आगे बढ़ते हैं इसके चार्ट में, तो चार्ट में नज़र आ रहा है स्टॉक एक सपोर्ट जोन पे खड़ा है 95.25। इससे पहले स्टॉक ने 1 जून 2022 को आप देख सकते हैं 95 का एक लो बनाया था, फिर इसके बाद 105 का। इस स्टॉक में वापस एक बार फिर से सपोर्ट पे आया है स्टॉक ये 95.95 के आसपास। इस स्टॉक में मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट सेंटीमेंट की वजह से काफ़ी गिरावट बाकी है। मुझे ऐसा लगता है कि फिर से स्टॉक 87 का एक लो बनाएगा। अगर 87 का एक लो टूटता है तो स्टॉक काफ़ी नीचे गिरता चला जाएगा। मुझे ऐसा लगता है कि स्टॉक में कुछ फ्रेश बाइंग बनाना बेवकूफ़ी है। स्टॉक में ये स्टॉक अगर पचास रुपये सत्तर रुपये तक भी चला जाएगा तो कोई बड़ी बात नहीं हो जाएगी, क्योंकि तीन सौ तीन का जो बिड प्राइस था वो आज तक की डेट में टच नहीं हुआ है और स्टॉक में कोई बड़ी मूव मेरे हिसाब से संभव नहीं है। इस स्टॉक से बचें, पैसा बर्बाद मत कीजिए इस स्टॉक में। ये एक मेरा पर्सनल ओपिनियन है। आ, इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर लिख के बताइएगा इस स्टॉक में आप किस प्राइस पे और कब लिया था आपने स्टॉक और कब से फंसे हुए हैं या अभी तक आप एग्जिट नहीं हुए हैं। तो मेरे हिसाब से वैसे एग्जिट होना चाहिए इस स्टॉक से।